हेलो एंड वेलकम गाइस, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल indiasOFT में, जहां पर आप सीखते हैं business mathematics, accountancy, competition exam का गणित, इंग्लिश स्पोकन, हिंदी, संस्कृत, सब कुछ। ठीक, तो आज कौन सी क्लास है? आज क्लास है B.Com 1st year के स्टूडेंट जिनका विषय है व्यवसायिक गणित। मैं आपको पढ़ाने वाला हूं साधारण ब्याज चैप्टर नंबर 6। अगर आपके इंटरनल एग्जाम काफ़ी करीब हैं या आपके बोर्ड एग्जाम आने वाले हैं तो आप चाहते होंगे कि आपको हर पार्ट का एक बेसिक मिल जाए, तो इसलिए मैं हर एक चैप्टर के कुछ बेसिक वीडियो अपलोड करते जा रहा हूं, जिसको देख करके आप अपने चैप्टर के प्रश्न बना सकते हैं। उसके बाद आपको सभी प्रश्नावली के सभी प्रश्न को हल करके वीडियो भी दे रहा हूं, तो उन वीडियो को भी अगर आप देखना चाहते हैं टाइम टू टाइम तो चैनल को करें सब्सक्राइब, बेल नोटिफिकेशन ऑन करें और हर वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम पर पाएँ और हर वीडियो का आनंद लें। ठीक, तो बिना किसी देरी के आज के टॉपिक स्टार्ट करते हैं। मैंने लिखा है B.Com 1st year business mathematics, साधारण ब्याज जिसको simple interest भी कहते हैं, आज हम ये पढ़ेंगे। अब इनका अगर मैं एग्जांपल दूं कि एक्चुअल में होता क्या है, ठीक है, तो वैसे मैंने चार प्रश्न कवर किए हैं, पर आपको बेसिक पता होना चाहिए। आपने पांचवी से पढ़ा है साधारण ब्याज का मतलब साधारण ब्याज बराबर मूलधन गुणित दर गुणित समय बटे सौ, ये आप सबने सीखा है। ठीक है, मूलधन गुणित दर गुणित समय बटे सौ बराबर साधारण ब्याज, ये आपको पता होगा। अब उसी से रिलेटेड प्रश्न है, तो देखिए पहला प्रश्न आपके एक्सरसाइज ए का मैं हल कर रहा हूं। पहला प्रश्न, एक बैंक सात महीनों के लिए साढ़े आठ परसेंट की दर से आठ सही एक बटे दो परसेंट वार्षिक की दर से साधारण ब्याज पर सात हजार आठ सौ पचास रुपए दिए। इस समय अवधि के बाद कितने रुपए का भुगतान किया जाएगा, ये पूछा जा रहा है। आपको प्रश्न में पढ़ना है कि ब्याज कौन सा है। ब्याज दो तरह के होते हैं, साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज, तीसरा होता है आवर्ती। तो ये कौन सा है? तो ये साधारण है। अब साधारण ब्याज पे लगा इसलिए फार्मूला भी क्या लगेगा, साधारण ब्याज का लगेगा। ठीक, तो अब प्रश्न को ध्यान से देखिए। अब मैंने क्या किया, <clears throat> मैंने लिखा कि क्या क्या दिया है और आपको बताने के लिए मैंने फार्मूला लिखा। ठीक है, वैसे ये लिखना नहीं है पर आप लिख सकते हैं। मैंने लिखा कि ज्ञात है साधारण ब्याज का फार्मूला मूलधन गुणित दर गुणित समय बटे सौ। क्लियर है? ठीक, अब जो जो पता है उसको आप लिख सकते हैं, पहले दिया है करके सीधा फिलअप कर सकते हैं। तो मैंने नहीं लिखा, आप लिख सकते हैं, फिर जाकर उसको मान भरिएगा। अब हमें क्या पता है, साधारण ब्याज पर इतने दिए, तो वो रहा मूलधन आपका सात हज़ार आठ सौ पचास, तो P और मूलधन का स्थान ले लेगा सात हज़ार आठ सौ पचास। ठीक, यहाँ पर जो समय वो सात महीने का है और वर, जो ब्याज है वर्ष में एक बार लगता है, तो सात महीने का दर है, इसलिए आपको सात बटे बारह लिखना है, क्योंकि एक साल में बारह महीने होते हैं, तो सात बटे बारह। ठीक, बीच में जो भी महीना बताए वहां से लेकर के बारह आपको लिखना ही है। अगला साढ़े आठ को आप किस तरह से लिखेंगे, तो देखिए साढ़े आठ में आपको दो और आठ का गुणा करना है, तो आठ दूनी सोलह में एक जोड़ेंगे सत्रह बटे दो, इसलिए आपने लिखा सत्रह बटे दो। अब परसेंट का मतलब बटे में सौ, सिंपल सी बात, इसलिए बटे में सौ का सौ है। क्लियर? तो इस तरह से आपको समय को कन्वर्ट करना है, दर को कन्वर्ट करना है गुणा करके। ये आपने सही साथ जमाया तो अब देखिए आपका आंसर काटने में मिस्टेक आपसे नहीं होना चाहिए। तो ये मैं आपके लिए छोड़ता हूँ, आप कैलकुलेशन कीजिए, पर मैं थोड़ा सा बता देता हूँ। सिंपल आप जीरो से जीरो काट सकते हैं, ठीक। पाँच का पहाड़े से पाँच दूनी दस ये कटा, ठीक, पाँच एकम पाँच दो बचा, पाँच पंचे पच्चीस तीन बचा, पाँच सत्ते पैंतीस, ठीक, इतना कट गया। अब विषम संख्याएं हैं तो अब अब तो वो नहीं कटेगा, तो इन तीनों का गुणा कर दीजिए और इन इन तीनों का गुणा करने पर जो आएगा उसे भाग दे दीजिए, तो आपको जो आंसर निकलेगा वो निकलेगा तीन सौ नवासी दशमलव तेईस। क्लियर है? कैलकुलेशन खुद कीजिए, आपकी कैलकुलेशन फास्ट होगी, ठीक है। तो ये काम आपको करना है हर प्रश्नों में, क्योंकि ये पूरा चैप्टर में अगर आप आ रहे हैं ना, कैलकुलेशन में अगर आपका जी चुरा रहे हो आप कि ये मैं नहीं करूँगा, ये मैं नहीं करूँगा, तो फिर गए फिर, ठीक है। तो आपको करना है, आपका अभ्यास होगा, तो ये आपको करना है, ठीक। अगला प्रश्न ने पूछा था कुल धनराशि कितना भुगतान किया जाएगा, तो कुल धनराशि ही मिश्र धन कहलाता है, तो आप या तो उसको कुल भुगतान राशि बोल सकते हैं तो मिश्र धन बोल सकते हैं, जिसका फार्मूला क्या है, मूलधन में अगर आप ब्याज को जोड़ देते हैं तो मिश्र धन निकल जाता है, ठीक। जितना हमने रुपए किसी को उधार दिया उसमें उसने जितना ब्याज दिया दोनों को हम जोड़ेंगे तभी तो हम उसको मिश्र धन कहेंगे, तो इसलिए मूलधन और ब्याज को जोड़े तो मूलधन है सात हज़ार आठ सौ पचास, ब्याज निकला तीन सौ नवासी, दोनों को जोड़े तो हमारा आंसर आया आठ हज़ार दो सौ उनतालीस दशमलव दो तीन, ठीक। तो ये रहा आपका आंसर। आई होप आपको समझ में आ गया होगा जमाना कैसे है, ठीक। नेक्स्ट प्रश्न, नेक्स्ट प्रश्न कहता है कि वह समय बताइए, वह समय बताइए जिसमें पाँच सौ पचास रुपए पर चार परसेंट वार्षिक की दर से साधारण ब्याज <clears throat> की दर से छह सौ पाँच रुपए हो जाए, ठीक है। अब देखिए वह समय बताना है जिसमें पाँच सौ पचास रुपए पर चार परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से चार परसेंट वार्षिक दर साधारण ब्याज की दर से छह सौ पाँच रुपये हो जाए। अब आपको लिखना है, सबसे पहले दिया है मूलधन पाँच सौ पचास, तो आपको तो आपने लिख लिया मूलधन पाँच सौ पचास, मिश्र धन लिखना है जो कि ये दिया है, इस रुपए का इतना हो जाए, अगर ऐसा प्रश्न बोले इसका मतलब उस रुपए को मूलधन और इतना हो जाए वो मिश्र धन, तो ये हो गया मिश्र धन। दर आपको पता है चार परसेंट, अब समय निकालना है तो बन जाएगा, बाकी सब जो पता है। अब आपको अगर मिश्र धन मूलधन दोनों पता है तो दोनों को घटा के आप ब्याज तुरंत निकाल सकते हैं, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। तो आ, हमने वही फार्मूले से ब्याज निकाला कि मिश्र धन से मूलधन घटाए तो 605 में 550 घटा तो सिंपल सी बात है पचपन रुपये आपका साधारण ब्याज है जो निकल गया। अब समय निकालना है तो सिंपल सी बात है, जो ये फार्मूला मैंने लिखा है इसमें समय को यहीं रखिए, बाकी को पक्षांतर कीजिए तो सौ ऊपर जाएगा, मूलधन और दर नीचे आएंगे, इसलिए मैंने लिखा समय बराबर साधारण ब्याज गुणित दर बटे आर गुणित पी, मतलब दर गुणित समय, मतलब मूलधन, ठीक, समय तो वहाँ रहेगा। अब इसका मान आपको पता है, ब्याज है पचपन रुपये, रख दिए पचपन रुपये, सौ का सौ है, नीचे दर चार परसेंट, नीचे मूलधन पाँच सौ पचास, इन दोनों को मैंने डिवाइड किया तो आपका जो आंसर आया वो ढाई वर्ष आया, कितना आया, ढाई वर्ष। तो अतः आप कह सकते हैं कि वह समय ढाई वर्ष है। क्लियर, जमाते सही है, कैलकुलेशन आपका सही होता है, आंसर आपका सही आएगा। आंसर नहीं आ रहा है मतलब आप कहीं ना कहीं गलती कर रहे हैं, तो इसको बार बार अभ्यास कर, करके सुधारिए। कैलकुलेटर का यूज़ करते रहेंगे ना तो आपका बुद्धि तो गया, फिर ये सब नहीं कर पाएंगे, कॉमन कॉमन चीज़ें आप नहीं जोड़ घटा पाएंगे। तो मेरी सलाह है कि ये सब काम आप खुद से करें, पेन कॉपी चलाएं, ठीक।
कॉपी में पेन चलाएं। अगला प्रश्न देखिए, तीसरा प्रश्न कहता है वह समय ज्ञात करें जिससे साधारण ब्याज पाँच सौ रुपये पर छः परसेंट वार्षिक दर से उतना ही ब्याज मिले जितना पाँच सौ पचास रुपये पर आठ परसेंट में आठ वर्ष में पाँच परसेंट की दर से मिलता है। ठीक है, अब देखिए प्रश्न थोड़ा घुमावदार है, इसमें दो स्थिति है। ठीक है, वह समय ज्ञात करें जिसमें साधारण ब्याज पाँच सौ रुपये पर छः परसेंट वार्षिक दर से उतना ही ब्याज मिले जितना पाँच सौ चालीस रुपये पर आठ आठ वर्ष में पाँच परसेंट की दर से मिलता है। अब इसके दो कंडीशन हो गई, तो पहला कंडीशन तो ये है, पहला कंडीशन तो ये है इतना मिलता था, है ना, यह मिलता है, तो आप पहली स्थिति लिखेंगे पाँच सौ चालीस रुपये, वर्ष है आठ और दर है पाँच। ठीक, पहला कंडीशन। उस कंडीशन में अगर आप ब्याज निकालते हैं तो आपको लिखना है मूलधन गुणित दर गुणित समय बटे सौ, मतलब पाँच सौ चालीस गुणित आठ गुणित पाँच गुणित बटे सौ, डिवाइड करके आपने जो निकाला वो निकला आपका दो सौ सोलह रुपये। ये पहले कंडीशन में ब्याज है। दूसरा कंडीशन जहां पर बोला है मूलधन पाँच सौ रुपये, दर है छः परसेंट, समय तो नहीं पता, लेकिन आपको अब ब्याज पता है ना, पहले वाले कंडीशन में ब्याज सोलह दो सौ सोलह, तो आप ब्याज लिख सकते हैं दो सौ सोलह। ठीक, टाइम आपको निकालना है, तो हमने लिखा उसका सूत्र, आपको पता है ब्याज इस तरफ रहेगा, मूलधन और दर यहाँ रहेंगे बटे सौ, समय तो आपको निकालना है, तो अब इन दोनों को पक्षांतर कर दीजिए, तो टी बराबर ये ऊपर और ये दोनों नीचे आ गए। अब इनको हम डिवाइड किए तो आपका निकला सात दशमलव दो, तो आप समय क्या कहेंगे सात दशमलव दो वर्ष। ठीक, मतलब सात महीने सात साल दो वर्ष, ये आपका निकल गया दोनों कंडीशन। ठीक, तो इसमें पूछा था ना कि वह समय बताइए, तो मेन समय क्या है सात वर्ष दो महीने। ठीक, ये आपका आ गया आंसर। अगला प्रश्न, एक व्यक्ति के पास दो हजार रुपये था यह है, इसका कुछ भाग सात परसेंट की दर से छह वर्ष के लिए एवं शेष भाग नौ परसेंट की दर से तीन वर्ष के लिए उधार लिया, मतलब दिया। उसने देखा कि प्रथम भाग का साधारण ब्याज दूसरे भाग के साधारण ब्याज से दुगना है, तो दोनों भाग ज्ञात कीजिए। ठीक, अब उसने एक ही पैसे को दो अलग अलग समय और दर पर दिया, लेकिन वो देखता है कि पहला वाला दूसरे मतलब पहला वाला जो साधारण ब्याज है वो दूसरे साधारण ब्याज से दुगना है। तो देखिए निकालते हैं, दोनों को अलग अलग हम बांट सकते हैं, तो आप लिख सकते हैं कि माना पहला भाग x दूसरा भाग y, दोनों के लिए दो हज़ार रुपये है उसके पास, तो x प्लस वाई मतलब दो हज़ार, समीकरण एक। ठीक, दोनों ही तरह के लिए उसके पास दो हज़ार बस है, मतलब वो जो देगा, तो ये आपने लिख लिया x प्लस वाई बराबर दो हज़ार। ठीक, पहले भाग का साधारण ब्याज निकालना है तो मूलधन गुणित दर गुणित समय बटे सौ, मूलधन आपने क्या माना x माना, तो x का x, इसमें जो समय बोल रहे हैं सात सात परसेंट की दर से छः वर्ष, तो छः वर्ष सात बटे सौ। ठीक, अगला गुणा करेंगे तो सात छक्का बयालीस, बयालीस एकम बयालीस, एक्स बटे सौ। ठीक, नेक्स्ट देखिए दूसरे भाग का साधारण ब्याज, अब दूसरा भाग आपने y माना है तो आप y लिखेंगे, नौ वर्ष का समय, ठीक है, तीन वर्ष का समय, नौ परसेंट का दर। तो दूसरे भाग में मूलधन y दर नौ परसेंट, समय तीन वर्ष। ये आप करेंगे तो नौ तीन सत्ताईस वाई बटे सौ, ये आपका तीसरा समीकरण। चौथा कैसे निकलेगा तो देखिए, प्रश्न अनुसार प्रश्न कहता है कि पहला जो साधारण ब्याज है वो दूसरे का दो गुना है, तो आपने दोनों को रखा और सामने में दो का गुणा किया। अब पहला वाला भाग आपको पता है, दूसरा वाला भाग आपको पता है, दोनों को रखिए। तो पहला भाग बयालीस एक्स बटे सौ, दूसरा भाग सत्ताईस वाई बटे सौ गुणित दो। यहाँ पर आपको ध्यान से काटना है, कैसे देखिए, दोनों तरफ अगर समान चीजें दिखे, जैसे नीचे में सौ से सौ, क्योंकि एक सौ ऊपर आएगा तो ऊपर नीचे तो आखिर कटना है तो कट गया भाई, ठीक। उसी तरह से ये दो नीचे आएगा तो बयालीस को काटेगा तो ये फिर इक्कीस हो जाएगा। अब ये अगर नीचे आता है तो ये दोनों भी एक दूसरे को काटेंगे, ठीक है। जैसे मान लो सत्ताईस को हम नीचे लाते हैं तो कैसे कटेगा, आ, तीन सात इक्कीस, तीन या सत्ताईस, कटा ना। तो कुल मिलाकर आप कहेंगे सात एक्स और नौ वाई बचा। अब एक्स का मान निकालना है तो सात को नीचे लाइए तो नौ वाई बटे सात आपका एक्स का मान होगा। उस एक्स के मान को आप समीकरण एक में रख सकते हैं या दो में रख सकते हैं, तीन में रख सकते हैं, ठीक है, जहां रख सकते हैं। तो हमने रखा समीकरण एक में, तो जो सिर्फ एक्स था वहां पर हमने रख दिया नौ वाई बटे सात प्लस वाई बराबर दो हज़ार रुपये। सात एक कम सात वाई, अब सात वाई में नौ वाई को जोड़ेंगे तो हो जाएगा वो सोलह वाई। अब मैं पक्षांतर करूंगा तो सात इसके बगल में आएगा तो दो हज़ार गुणी सात, अब जो सोलह है उसको भी पक्षांतर करूंगा तो वो वाई तो यहीं रहेगा, सोलह नीचे चला गया, यहाँ रखा मान, ठीक है, नौ वाई बटे सात में। तो यहाँ हमने मान रखा तो नौ का नौ, वाई की जगह हमने आठ सौ पचहत्तर रखा बटे सात, ठीक। ये आप डिवाइड करेंगे तो आपको ग्यारह सौ पच्चीस रुपये मिलेगा। कितना मिलेगा, ग्यारह सौ पच्चीस रुपये। अतः आप कह सकते हैं इस प्रकार पहला जो भाग था वो ग्यारह सौ पच्चीस था, दूसरा भाग था वो आठ सौ पचहत्तर था, इसलिए उसने कहा कि दुगना है, ठीक। तो क्वेश्चन चार कंप्लीट करने के बाद हम आ गए हैं क्वेश्चन नंबर फाइव में। आई होप आपको एक से चार अच्छे से समझ में आ गया होगा, तो फाइव को ध्यान से समझिए। प्रश्न कहता है मी पटेल प्रथम ने मी पटेल प्रथम वर्ष के आरंभ में पाँच सौ रुपये, दूसरे वर्ष के आरंभ में पाँच सौ तीस रुपये, तीसरे वर्ष के आरंभ में पाँच सौ पचास रुपये बैंक में जमा करता है, ठीक है। तीन साल तक का दिया गया है, प्रथम साल वो कितना जमा करता है, द्वितीय साल में और तृतीय साल में कितना जमा करता है। बैंक इन सभी वर्षों में आठ परसेंट की दर से वार्षिक ब्याज लगाती है और ब्याज की दर क्या है, साधारण ब्याज की दर, ठीक। तीसरे वर्ष के अंत में खाते में कितना मिश्र धन होगा, जो मैंने ए लिखा है उसका मतलब है मिश्र धन, ठीक। तो आई होप आपको अगर प्रश्न दिख नहीं रहा होगा तो मेरी बातें सुनकर आपको प्रश्न समझ में आ गई होगी। डिटेल में सीखना चाहते हैं बेसिक से तो फिर से मैं कहूँगा पेन कॉपी बिल्कुल अपने पास रखिए, और अगर आप बी कॉम के स्टूडेंट हैं तो आप अपना बुक भी देखिए। और जो बच्चे कॉम्पिटिशन एग्जाम का तैयारी कर रहे हैं उनके लिए तो बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सोने पे सुहागा है। आप जो बेसिक लेवल पे गणित सीखते हैं ना, ये उसके कई एडवांस लेवल के हैं। अगर आपको लगता होगा कि ये तो मुझे आसानी से बन जाता है, तो आपको पहला वाला प्रश्न जो मैंने करवाया था ना, बस उसी को पढ़ लीजिए या अपने कंपटीशन वाले बच्चों को दे करके देखिए, हालत बैंड हो जाएगा। तो एडवांस लेवल का अगर चक्रवृद्धि ब्याज साधारण ब्याज सीखना है ना, तो सीखिए हमारे BCom 1st year के मैथमेटिक्स को, ठीक। तो प्रश्न मैंने बता दिया, समझ गए। तीन साल तीन अलग अलग मूलधन है जिनको जमा किया गया, दर है आठ परसेंट की। आपको लिखना है प्रथम साल का अगर ब्याज निकालना है तो पाँच रुपये का तीन वर्ष का साधारण ब्याज, ठीक है, तीन साल तक तो जमा हुआ है तो तीन साल बाद की कुल धनराशि आपको निकालना है। तो पहला पाँच सौ अब तीन साल का ब्याज निकलेगा क्योंकि वो प्रथम साल का है, तो पाँच सौ का तीन वर्ष का साधारण ब्याज, साधारण ब्याज का सूत्र लिखिए, मान भरिए, डिवाइड कीजिए, तो जीरो से जीरो कटा, पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस, पहला साल, पहले तीन साल का ब्याज कितना निकला एक सौ बीस। अब जो पाँच सौ तीस है दूसरे साल है और तीसरे साल में ख़त्म होना है तो दो ही साल का रहेगा, तो पाँच सौ तीस का दो वर्ष का साधारण ब्याज निकलेगा, ठीक है। अभी मिट गया है तो पी गुणित आर गुणित टी सूत्र लगा के मान भरेंगे, जीरो से जीरो कटेगा, ठीक, इनको डिवाइड करेंगे, पॉइंट में आपका आंसर आएगा eighty four point eight zero, ठीक, चौरासी दशमलव अस्सी या आठ जीरो, ये आपका निकला दूसरा। तीसरा निकालेंगे तो 550 का एक वर्ष का, क्योंकि वो तीसरे में है, अब वो बस एक साल का रहेगा फिर ख़त्म, इसलिए हमने लिखा 550 का एक वर्ष का साधारण ब्याज, मान लिखे 550 मूलधन आठ परसेंट की दर बटे सौ, ठीक, ये डिवाइड करेंगे तो आपका निकलेगा चवालीस रुपये। अतः आप तीन साल का पहला वाला जो मूलधन जमा किए थे उसका ब्याज बोलेंगे 120, दूसरे का दो साल का रहा 530 का चौरासी दशमलव अस्सी, तीसरे का 550 का रहा सिर्फ चवालीस रुपये। इस तरह से आपने तीन ब्याज निकाल ली। आप लिख सकते हैं कुल ब्याज कितना हुआ, तो कुल ब्याज बराबर तीनों को जोड़ दीजिए तो आपका निकला दो सौ अड़तालीस दशमलव अस्सी रुपये। क्लियर? ठीक, वैसे इसको आठ जीरो ही बोलिए, कंफ्यूजन हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, ये हमने लिखा आ, कुल मूलधन, जैसे आपने कुल ब्याज लिखा तो आपको कुल मूलधन लिखना है। कुल मूलधन कितना है, तो पहले 500, फिर 530, फिर 550, तो कुल मूलधन कितना हुआ 1580 रुपये हुआ। ठीक, अब आपको क्या निकालना है, मिश्रधन निकालना है ना, तो जितना ब्याज है और जितना मूलधन है दोनों को जोड़ेंगे तभी तो आपका मिश्रधन निकलेगा। तो सिंपल सी बात है, फार्मूले की आवश्यकता नहीं, आपको पता है ना मिश्रधन क्या होता है, मूलधन और ब्याज का योग होता है मिश्रधन, तो दोनों को जोड़ दीजिए, निकल गया आपका मिश्रधन। क्लियर? तो प्रश्न बहुत ही सरल था, बस इस तरह से घुमा के दिया जाता है कि हम कंफ्यूज हो जाते हैं। तो आई होप आप प्रश्न को बहुत ध्यान से पढ़िए, फिर इसके सॉल्यूशन को समझिए। ठीक, नेक्स्ट प्रश्न भी देखिए, पांचों के बाद छठवां, राजेश ने पांच हजार रुपये किसी साधारण ब्याज की दर से दो वर्ष के लिए, किसी साधारण ब्याज की दर से मतलब उसमें दर नहीं है, दो वर्ष के लिए उधार दिया और छह सौ रुपये उसी ब्याज की दर से पांच वर्षों के लिए श्याम को उधार दिया। ठीक, एक तो राजेश को दिया, एक तो श्याम को दिया। उन दोनों से ब्याज के रूप में उसे चार सौ पचपन रुपये अगर प्राप्त हो तो ब्याज की दर बताइए। ठीक, देखिए मूलधन अलग अलग बताया है, ठीक है, समय बताया है, उसको ब्याज कितना मिलेगा दोनों ही रूप में वो भी बता दिया, दर नहीं बताया, क्या नहीं बताया, दर। तो आप समझ सकते हैं इसमें आपको ज्ञात करना है दर। ठीक, आपको दर निकालना है। तो देखिए हमने लिखा माना ब्याज की दर आर परसेंट है, जब नहीं पता तो आप आर मान के ही चलिए, ठीक। आर मान लिए तो राजेश से प्राप्त ब्याज कितना हो रहा है, तो ब्याज निकालना है। अब राजेश मतलब साधारण ब्याज निकाल रहे हैं, ठीक है, तो राजेश को साधारण ब्याज निकलेगा पाँच हज़ार का मूलधन गुणित दर जो आर का आर रहेगा, समय दो वर्ष बट्टे सौ। इस तरह से जो आपने निकाला, दो जीरो से दो जीरो कटा, पचास दूनी सौ, सौ आर निकला, ठीक। दर मतलब ब्याज, सॉरी ब्याज है ना। श्याम का ब्याज निकालेंगे तो वह उसका छः सौ रुपये है पाँच वर्ष के लिए, तो के लिए तो दो जीरो से दो जीरो कटा, छः पंचे तीस, तीस आर निकला, ठीक। तो आपने श्याम और राजेश का ब्याज निकाल लिया आर के रूप में, ये निकल चुका है, ठीक। कुल ब्याज निकालना है तो इनको जोड़ेंगे, ठीक है, मैंने गलती से वो लिख दिया था, ठीक। अब देखिए प्रश्न कहता है कि दोनों ही रूप में उसके पास ब्याज कितना प्राप्त होना चाहिए उसको, चार सौ पचपन, तो आप लिखेंगे कुल ब्याज बराबर चार सौ पचपन, लेकिन हमारे अकॉर्डिंग क्या हो रहा है, सौ आर प्लस तीस आर निकल रहा है, दिन को जोड़ेंगे तो एक सौ तीस आर हो रहा है। अब एक सौ तीस को नीचे पक्षांतर करेंगे तो ये कट के जो निकलेगा वही तो आर का मान होगा, तो आर का मान निकल गया सात बटे दो, सिंपल। तो इस प्रश्न में क्या था, श्याम और राजेश का जो भी आपने निकाला दोनों को टोटल करेंगे, परंतु पहले से इनको कितना मिलना था अगर ये निश्चित है तो उसको बराबर को इस तरफ रखेंगे, ये दोनों आर के मान जोड़ करके पक्षांतर होगा, डिवाइड करके जो आएगा वो आपका दर होगा। तो साढ़े सात परसेंट आप दर बोल सकते हैं, सॉरी सात का आधा साढ़े तीन परसेंट, ठीक। तो ये आपका दर है, क्लियर। सातवां प्रश्न देखिए, एक धन चार वर्ष में साधारण ब्याज से एक हज़ार रुपये हो जाता है, यदि ब्याज की दर बीस परसेंट बढ़ाई जाए तो वह धन उसी समय में एक हज़ार चालीस रुपये हो जाता है, तो वह धन, सॉरी धन तथा ब्याज की दर ज्ञात कीजिए। अब देखिए एक धन बोला है, क्या बोला है, एक धन चार वर्ष में साधारण ब्याज से एक हज़ार रुपये हो जाता है। कोई पैसा अगर इतना हो जाता है मतलब वो फिर गया, वो मिश्र धन है, वो वो क्या है, मिश्र धन है, ठीक। अगला, यदि ब्याज की दर बीस परसेंट और बढ़ा दी जाए तो वह धन उसी समय में एक हज़ार चौरासी हो जाता है, तो धन तथा ब्याज ज्ञात कीजिए। नहीं पता धन तो धन को पी रख दीजिए, दर को आर रख दीजिए, ठीक। अब सूत्र आपका क्या होता है ये देखिए ध्यान से, ए बराबर पी वन प्लस पी गुणित आर गुणित टी बटे सौ, क्लियर है। इस तरह से आपको लिखना है। यहाँ पर देखिए पी दोनों में है, कॉमन निकालना है पी को, किसको कॉमन निकालना है, पी को, दोनों में पी बाहर आया, ठीक। यहाँ से पी बाहर जाएगा तो एक बचेगा, यहाँ से पी जाएगा तो आर टी बटे सौ निकलेगा। ये एक कंडीशन है, इसको आप संभाल के रखिएगा। यहाँ पर आपको ध्यान देना है, पहले वाले में समय कितना है, चार वर्ष का, और रुपए कितना है, एक हज़ार रुपये, ठीक। तो हमने टी के जगह चार लिखा, ठीक, बराबर एक हज़ार रुपये लिखा, जो आपका हो जाता है, ठीक, हो जाता है मतलब मिश्र धन, मिश्र धन उस तरफ रहेगा। ये आपकी एक कंडीशन जम गई, ठीक है। इतने को आप देखेंगे ये आपकी एक कंडीशन जम गई जिसको आप समीकरण एक भी बोल सकते हैं। यहाँ पर से अगर ये कटता है तो काट लें तो चार एकम चार, पच्चीस चौक सौ होता है, है ना, तो चार पच्चीस हम सौ होगा, तो आर एकम आर बटे पच्चीस, ये आप समीकरण एक नाम देंगे। ये हुई आपकी पहली स्थिति। दूसरी स्थिति में देखिए, बीस परसेंट और बढ़ा दिया जाए दर में। अब दर तो चलिए आर ही मान के चल रहे हैं, अब उसी आर में बीस परसेंट और बढ़ गया, ये देखिए दर था, दर में बीस परसेंट और बढ़ा दिए। अब आप बढ़ाओगे, इसका मतलब आप इसको बीस बट्टे सौ लिखोगे, बीस बट्टे सौ कटेगा, बीस से कम बीस, बीस पंचे सौ, मतलब आर बट्टे इसका क्या रहेगा, ये देखिए इसको आप क्या लिख सकते हैं, बीस बट्टे सौ, बीस एकम बीस, बीस पंचे सौ, मतलब आर एकम आर बट्टे पाँच, बीस पंचे सौ हुआ है तो पाँच, ठीक। इसको क्या करेंगे अब, इसमें गुणा फिर जोड़ेंगे तो पाँच एकम पाँच आर, उस पाँच आर में एक आर जुड़ेगा छः आर बटे पाँच, क्लियर है। ये आपकी दूसरी स्थिति हो गई, ठीक। पहली स्थिति ये रहा, दूसरी स्थिति ये रहा, आप इसको समीकरण दो भी बोल सकते हैं, ठीक। आगे देखिए, अब दूसरे के लिए जो आपको मिश्र धन निकालना है, अब उसको ए टू बोलिए, क्योंकि एक तो निकल चुका है, दूसरा है वो, तो ए टू बराबर P one plus six R into four by five into hundred बराबर एक हज़ार चौरासी, क्योंकि दूसरे में क्या बोला है, बीस परसेंट बढ़ाने पर वो इतना हो जाता है, तो जितना हो जाता है उसको उस तरफ, ठीक है। अब आपका जो दर निकला था वो ये है, तो हमने वहाँ सिक्स आर बाई फाइव लिखा, ठीक है। परंतु प्रश्न क्या कहता है, समय तो चार वर्ष ही रहेगा, इसलिए चार बट्टे सौ, सिंपल, ठीक। तो देखिए ये हो गया, जो भी मान आपको पता था उसको रख करके दूसरी स्थिति में जमा रहे हैं। यहाँ पर देखिए क्या होगा, फिर से चार, चार एकम चार, चार पच्चीस हम सौ, ठीक। तो आप बोल सकते हैं कि छः आर बट्टे पाँच पंचे एक सौ पच्चीस बराबर एक हज़ार चालीस, ठीक। अब इसको आप समीकरण दो बोल सकते हैं, तो समीकरण एक और समीकरण दो दोनों में भाग देने पर एक दूसरे को, तो देखिए ये जो मान है वो डिवाइड हो जाएगा इसके साथ, तो दोनों को मैंने बटे में लिख दिया, तो इसका एक हज़ार और इसका ये एक हज़ार चार, दो चालीस दोनों नीचे में है एक दूसरे के। अब ये दोनों एक दूसरे को डिवाइड करेंगे तो ध्यान से देखिए, यहाँ पर मैंने थोड़ा जमाया है, ठीक। कैसे जमाया है देखिए, भाग होगा तो आपको इस तरह से तो लिखना है, क्लियर। आपको यहाँ तिर्यक गुणा करना है, तो इनके साथ गुणा ये करेगा, ये आ गया, इनके साथ गुणा ये एक हज़ार करेगा, ये उधर जम गए। अब गुणा करेंगे तो एक हज़ार चालीस है कम एक हज़ार चालीस, अब उसी एक हज़ार चालीस का आर से गुणा होगा तो एक हज़ार चालीस आर बटे सौ, एक हज़ार एकम एक हज़ार, एक हज़ार और छः का गुणा करेंगे छः हज़ार आर बटे एक सौ पच्चीस, क्लियर, ठीक। इतना समझ गए। अब देखिए प्लस एक हज़ार इधर आओ, लेकर के आओ तो माइनस हो जाएगा, एक हज़ार चालीस में एक हज़ार जाएगा चालीस बचेगा, ये प्लस इधर आके माइनस हुआ, दोनों का पहले हर समान करेंगे। हर समान कैसे करना है, यहाँ एक सौ पच्चीस है, यहाँ भी ला सकते हैं, कितने का गुणा करके ला सकते हैं बताइए, पच्चीस में कितने बार में एक सौ पच्चीस आएगा, पाँच बार में आएगा, ठीक है। अब उसी पाँच का इसमें गुणा करेंगे तो ये होगा पाँच हज़ार दो सौ, ये पच्चीस पंच एक सौ पच्चीस आएगा। अब दोनों में एक सौ पच्चीस रहेगा तो बस एक बार लिखो और एक दूसरे को जोड़ो घटाओ, तो छः हज़ार आर में पाँच हज़ार दो सौ आर घटेगा तो छः हज़ार में पाँच हज़ार दो सौ गया, मतलब आठ सौ आर बचेगा, इसलिए हमने आठ सौ आर बटे एक सौ पच्चीस लिखा। अब सिंपल सी बात है यार, इसको इधर लाओ ये नीचे आ जाएगा, तो इस तरह से डायरेक्ट जमा दो, डिवाइड करो, डिवाइड करने के बाद आपका जो निकला पच्चीस बटे चार है, जिसको और काटोगे सही बटे में लिखोगे तो छः से एक बटे चार आपका दर है। अब आपको अभ्यास करना है, ठीक।
अभी मैं बस इतना ही बता रहा हूँ, लगभग एक से लेकर के हमने कितने प्रश्न सॉल्व किए, छः सात, सात प्रश्न हमने सॉल्व किया है। तो part 1 में सिर्फ इतना ही, बाकी अब मैं आपको बताऊंगा part 2 में। और इतने प्रश्न देखने के बाद आपको इसका अभ्यास करना है, बना बना के देखना है। भले आप समझ चुके हैं पर इसको खुद से बना करके देखिए। उदाहरण के जितने प्रश्न उसको तो देख करके ही बनाइए, ठीक। ऐसा नहीं है कि उदाहरण के प्रश्न एग्जाम में नहीं आएंगे, उदाहरण के ही ज़्यादातर आते हैं, क्रियात्मक प्रश्न नहीं दिया जाता, क्योंकि उनको पता है ज़्यादातर बच्चे कोचिंग करेंगे और कोचिंग में क्रियात्मक प्रश्नों को सॉल्व करवाया जाएगा, बस उसी उसी को प्रैक्टिस करते रहते हैं। इसलिए आधे से ज़्यादा साठ पर सत्तर पचहत्तर परसेंट चांसेस है उदाहरण आने के। तो आपको उसको बना करके देखना है, ठीक। कमेंट करके बताना है कि हाँ हमसे बन जा रहा है या नहीं, ठीक। तो हम उसको भी कवर करेंगे। तो इतने एग्जाम्पल आपके लिए काफ़ी हैं इनको समझने के लिए और इनका अभ्यास करने के लिए। Part 2 में इससे और ज़्यादा क्वेश्चन हम बनाएंगे। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा है तो शेयर जरूर करें। Don't forget like and subscribe. Bye bye.